हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के लेसन nasruddin's aim की Worksheet 1 को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। क्वेश्चन है what did Nasruddin से। Nasruddin ने क्या कहा when the arrow did not hit the target the second time, जब तीर दूसरी बार में टारगेट पर नहीं लगा। तो यहाँ पर ऑप्शन है इट वॉज आज़ाद एम, ये आज़ाद का एम था, या फिर ये कहा it was chief guard's aim, ये चीफ गार्ड जो मुख्य गार्ड था उसका एम था, या फिर it was his uncle's aim, उसके अंकल का एम था, और इट वॉज हिज एम, या फिर उसका अपना ये एम था। तो उसने क्या कहा था? तो फर्स्ट टाइम में कहा था इट वॉज आज़ाद एम और सेकंड टाइम में कहा था it was chief guard's aim. तो आंसर है option number B. Next question है Nasruddin was boasting about his. Nasruddin अपनी किसके बारे में डींगे मार रहा था? क्रिकेट स्किल्स के बारे में, आर्चरी स्किल्स के बारे में, डांसिंग स्किल्स या फिर सिंगिंग स्किल्स। तो किसके बारे में बोस्टिंग कर रहा था? आर्चरी स्किल्स के बारे में, यानी कि तीर चलाने की कुशलता के बारे में। तो आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अब है question number 2, replace the bold word और words with a word from the quiver and rewrite the sentences. यहाँ पर इस क्वीवर में कुछ वर्ड दिए गए हैं और यहाँ नीचे सेंटेंसेस में कुछ बोल्ड वर्ड लिखे हुए हैं, तो उन्हें आपको रिप्लेस करके उनकी जगह क्वीवर से वर्ड यहाँ पर लिखना है। तो फर्स्ट है in no time she hit the object she aimed at. कुछ ही समय में उसने उस ऑब्जेक्ट को हिट किया जिसका उसने एम किया था। तो यहाँ पर हमें ऑब्जेक्ट सी एम्ड एट इन वर्ड्स को रिप्लेस करना है क्वीवर से वर्ड लेके। तो लिखेंगे in no time she hit the target, कुछ ही समय में उसने अपने टारगेट को हिट किया। नेक्स्ट है Nasruddin was surely not a good archer. Nasruddin surely एक अच्छा तीरंदाज नहीं था। तो यहाँ पर हमें श्योरली को रिप्लेस करना है। Nasruddin was certainly not a good archer. Nasruddin निश्चित रूप से एक अच्छा तीरंदाज नहीं था। नेक्स्ट है the teacher said something about his good handwriting. अध्यापक ने उसकी अच्छी हैंडराइटिंग के बारे में कुछ कहा। ही फेल्ट वेरी हैप्पी, तो उसे बहुत अच्छा लगा, यानी कि उसने बहुत अच्छा महसूस किया। तो यहाँ पर हमें रिप्लेस करना है सेड समथिंग अबाउट वर्ड्स को। द टीचर रिमार्क्ड ऑन, अध्यापक ने टिप्पणी की हिज गुड हैंडराइटिंग, उसकी अच्छी हैंडराइटिंग पर।
He felt very happy, तो उसे बहुत अच्छा लगा। तो आपकी जो है ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। आप इसे इस तरीके से कंप्लीट कर लेंगे और अपने टीचर से चेक कराएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट में। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.